क्यों Hanuman ji के पैर तले हैं shani dev? पौराणिक कथा के अनुसार किंवदंती है कि एक समय shani dev का प्रकोप काफी बढ़ गया था। shani dev के प्रकोप से सभी लोगों को कई दुखों और परेशानियों का सामना करना पड़ रहा था। shani dev के प्रकोप से बचने के लिए भक्तों ने Hanuman ji से प्रार्थना की। भक्तों की प्रार्थना सुनकर Hanuman ji shani dev पर क्रोधित हो गए और उन्हें दंड देने का निश्चय किया। जब shani dev को ये बात पता चली तो वे डर गए। Hanuman ji के क्रोध से बचने के लिए उपाय सोचने लगे। किंवदंती के अनुसार shani dev ये जानते थे कि Hanuman ji बाल ब्रह्मचारी हैं और वे स्त्रियों पर हाथ नहीं उठाते हैं। इसलिए Hanuman ji के क्रोध से बचने के लिए shani dev ने स्त्री का रूप धारण कर लिया और Hanuman ji के चरणों में गिरकर क्षमा याचना करने लगे और भक्तों पर से अपना प्रकोप भी हटा लिया। तब से shani dev को Hanuman ji के पैर में स्त्री रूप में पूजा जाने लगा। दर्शन मात्र से सारे दोष हो जाते हैं दूर। किंवदंती है कि Hanuman ji के इस रूप में पूजा अर्चना करने से सारे दोष दुख दूर हो जाते हैं। यदि किसी की कुंडली में शनि दोष हो तो Hanuman ji के इस रूप के दर्शन पूजन करने का विधान बताया गया है। मंदिर संचालक शर्मा ने बताया कि यहाँ पर भक्तों का तांता लगा रहता है।